एक बड़ी और एक्सक्लूसिव खबर की तरफ करते हैं फोकस। हमारे संवाददाता अनुवेश हमारे साथ इस वक्त नई दिल्ली से कार्यक्रम में हो रहे हैं शामिल, जो कि डिफेंस सेक्टर पर रखते हैं बड़ी गहरी पकड़। आइए जानते क्या है बड़ी खबर उनके पास। अनुवेश बताइए क्या है एक्सक्लूसिव और बड़ी खबर आपके पास?
एक्सक्लूसिव खबर निकल के आ रही है, प्रधानमंत्री जो है तेरह और चौदह तारीख को पेरिस में रहेंगे और उसी के साथ एक मल्टी JetEngine को वो Safran करके एक फ्रांस की कंपनी है जिसका हिंदुस्तान के HAL और डीआरडीओ के साथ समझौता होने की उम्मीद बताई जा रही है। ये डील जो होगी वो जो फाइटर जेट्स होते हैं, जो हमारे पास विक्रांत है और आईएनएस विराट है, उनके ऊपर से जो टेक ऑफ करने वाले हैं उनके इंजन्स को बेसिकली ये डेवलप करेगी और ये हिंदुस्तान में डेवलप होगी। हंड्रेड परसेंट टेक्नोलॉजी ऑफ ट्रांसफ़र की बात की जा रही है और इसके साथ साथ जो रफाल मरीन की बात हो रही है वो ये एयरक्राफ्ट पे ये वाली इंजन्स इस्तेमाल होंगी, जो HAL और Safran के बीच में गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डील होगी जिसमें HAL, DRDO और Safran तीनों इन्वॉल्व रहेंगे।
ओके, इंटरेस्टिंग खबर आती दिख रही है, फ्रांस और जापान के बीच में रक्षा सौदे को मिल सकती है मंजूरी, और ये कब तक होने की उम्मीद है अनुवेश?
ये तेरह और चौदह तारीख को जब प्रधानमंत्री पेरिस में फ्रांस में रहेंगे तो उस वक्त ये डील साइन होने की संभावना बताई जा रही है। और उस वक्त जब प्रधानमंत्री वहाँ पे फ्रांस में होंगे तो रफाल का फ्लाई पास भी प्रधानमंत्री के ऊपर से गुजरेगा, जिसकी तकनीकी और जो पावर्स हैं वो दिखाई जाएंगी फ्रांस में। तो उसके बाद ये डील की साइन होने की संभावना बताई जा रही है फ्रांस में, जू, जुलाई तेरह और चौदह को।
ओहो, ओके। अच्छा, एक चीज अच्छा, उससे पहले डिफेंस काउंसिल, एक्विजिशन काउंसिल की भी बैठक दस तारीख को आप ये कह रहे
जी, उसके साथ साथ प्रधानमंत्री क्योंकि तेरह तारीख को जा रहे हैं, उससे जस्ट पहले दस तारीख को डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल होगी जिसके अंदर अंतर्गत इसको पास किया जाएगा। और Safran को जो फ्रांस की कंपनी है उसको ऑलरेडी फ्रांस की गवर्नमेंट ने, फ्रा, फ्रांसीसी गवर्नमेंट ने ऑलरेडी मंजूरी दे दी है कि आप हिंदुस्तान के साथ, हिंदुस्तान के HAL, Hindustan एरोनॉटिकल लिमिटेड और डीआरडीओ के साथ आप ये समझौता कर सकते हैं। और दस तारीख को जो डीएसी है, डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल, उसमें इस चीज़ को उठाया जाएगा और उसमें इसको क्लियर करने की संभावना बताई जा रही है।
हैं, कुछ ये आइडिया लग रहा है कि किस तरह का बिजनेस हो सकता है, साइज क्या हो सकती है, ऑर्डर्स किस तरह के आ सकते हैं, इसके बारे में कोई अंदाजा मिल रहा है?
क्योंकि इसमें काफ़ी प्लेयर्स इन्वॉल्व हैं, इसमें एग्जैक्ट अमाउंट अभी बताया बताना बहुत मुश्किल है। हमारे जो सोर्सेज हैं उनसे भी जब हमने बात की तो उन उन लोगों का भी ये कहना था कि जो साइज़ लॉट है काफ़ी बताना एग्जैक्ट अमाउंट मुश्किल है। लेकिन जैसे कि पिछले जो डील्स हुए हैं फ़ौज के indian नेवी के और HAL के दूसरे कंट्रीज़ के साथ। इससे पहले प्रधानमंत्री जी जब यूएस के दौरे पे गए थे तब उन्होंने जनरल इलेक्ट्रिक के साथ एफ फोर वन फोर के इंजन की साथ समझौता किया था। उसमें भी हमने देखा था वो लॉट साइज़ लगभग दस हज़ार करोड़ का था। तो उसी के अंतर्गत अगर माना जाए कि उसी की तरह ये, क्योंकि एक और डील है, तो इसका लॉट साइज़ भी लगभग बताया जा रहा है दस हज़ार करोड़ के आसपास का हो सकता है, पर एग्जैक्ट अमाउंट अभी बता पाना थोड़ा मुश्किल है।